विटा, इक्जाम का दिन आपके सपने सच होने का दिन आ गया है आपके साथ इक्जाम सेंटर पर आपके पेरिंट्स का, P.W. की टीम का विश्वास, आशिवाद बना रहेगा आपने बिलकुल नहीं घबराना पेपर बड़ी आटांप करना है आप जीत की चमक के साथ एक्जाम सेंटर से बहार आएं, ऐसे शुखकावनाओं के साथ best of luck. एक्जाम को डर एन प्रेशर से मत दो की पता नहीं क्या होगा, एक्जाम को इस खुसी और उमीद से दो, कि आज तुम्हारा दिन है, आज वो दिन है जिस दिन तुम्हारा सपना साकार होगा और तुम ही successful होगे. तो आगया है आप लोगों का दिन, पी डवनू के साथ आप लोगों ने एक साल, तेर साल भौत ही मेहनत करी है, टीचर्स के साथ आपने जम के मेहनत करा है बेटा, अब आपको ये त्री आर्स अपना best देना है. समुद्र में ताश का घर नहीं बनता, रोने से बिगड़ा मुकदर नहीं बनता, दुनिया को जीतने का होसला रखो, एक हार से कोई पकीद और एक जीत से कोई सिकंदर नहीं बनता. कल आप लोग का एक्जाम में बेटा, एक ही बात बोलूँगी, अगर पेपर इजी आ जाए, तो रखना patience, और अगर पेपर टफ लगे, तो रखना confidence, जो मुझे नहीं आता, वो किसी को नहीं आता, ये सोचते हुए कल का पेपर देना है. बस बेटा, आपसे इतना ही कहना चाहूँगा, कि लाइफ के दो पार्ट होते हैं, हार और जीत, सच्चा विजिता वही होता है, तो दोनों को मैनेज करना जानता है. तो बस आपने जीत, तोड महनत की है, पूरी साल, अब समय आगे उसको प्रूफ करने के, कल जीत आपकी ही होगी, आप पूरी ताकत के साथ पेपर दीजिएगा, डरिएगा नहीं, मस्त पेपर जाएगा, बस पेपर में जो आपको जादा आता हो, बिलकुल, अच्छे से आ जाता हो, उसको पहले करिएगा, आपका हुआ कोर्शन नहीं छूटना चीए, ठीक है? All the best. All the very best for your neat exam and give your best shot. You will achieve your goal and nothing can stop you from doing that. आत्व के जीवन पर कोई बोजी है. अकसर दुनिया में मैंने देखा है, अच्छे साबुन और अच्छे सेंपूर से नहाने वाला व्यक्ति, सिर्फ और सिर्फ अपना लिबास बदल सकता है, लेकिन पसीने से नहाने वाला व्यक्ति, पुरी दुनिया बदलने की ताकत तेंप करें आपकी जीत निश्चित है विश्यू आल दे वेरी बैस आप नीट ट्वंटीवन के टेस्ट को एक अनदर टेस्ट की तरह जिस तरह से आप पी डॉल्डू में टेस्ट देते हैं उसी तरीके से ट्रीट करें ताकि आपका जो ब्रेन है उसको ऐसा ना लगे कि भई कुछ examination की वज़े से कुछ temperament आपका डाउन हो जाए इसलिए मैं ये advice आपको देना चाहा रहा हूँ ठीक है बच्चो तो paper दीजिए और paper को फोर्ड के आए थैंक यू चैंपियंज सच है विपत्तियां आती हैं कायल को ही दहलाती हैं सूर्मा नहीं बिचलित होते चण एक नहीं धीरच खोते पिगनों को गले लगाते हैं काटो में राह बनाते हैं तो एक्जाम के दिन आपको सबसे इंपॉर्टेंट है तीन सी अपार्ट फॉर्म कंटेंट डाट इस कूल, कामनेस और कंपोज तो बेटा अच्छे से पेपर दे क्या आना ओल्द वेरी बेस्ट जाने से पहले सेंटर अपको दो चीज़े याद रखनें, पहले कोविट के सारे प्रोटोकॉल फॉलो करो, सेफटी मैटर्स दो मोस्ट और दूसरा बिटा जाने से पहले, टेक दे ब्लेसिंग औफ यॉर पेरेंस तो सिर्फ और सिर्फ इतना केना चाहता हूं कि एक्जाम को बहुत अच्छी तरीके से करना है आप लोगों को, क्योंकि डरने वाले को इस जिंदगी में कुछ हासिल नहीं होता, लेकिन लड़ने वालों के कदमों में ये पूरा जहां होता है जब हौसला बना ही लिया है उडान का, तो देखना फिजूल है कद आसमान का, all the wish for tomorrow कोई भी बड़ा कार्य बेटा इस पर डिपेंड नहीं करता कि आपने शुरुवात कैसे करी है, कितनी बड़ी शुरुवात इस पर डिपेंड करता है कि आप उसका अंत कैसे करते है तो यार मैंने साल बर आप लोग को काफी डाटा, काफी जगड़े हुए हमारे, काफी हार्श वर्ड्स बोला, सिर्फ तुमारे बेटर्मेंट के लिए आज ना मैं आपको डाटूंगा, ना आपके गुस्ताओंगा, सिर्फ प्यार से कहूंगा, कि मेरी सारी दुआए, मेरी सारी विशेज आपके साथ हैं और कल एक्जाम में आप भोड़ के आए, all the very best अब यहां कुछ बच्चों को डेफिनेटली बहुत डर लग रहा होगा कल के पेपर से, और उनसे बात करना बहुत जरूरी है आपको लग रहा हो कि कल का पेपर कहीं खराब हो गया, तो सिंदगी पूरी खराब हो जाए ऐसा नहीं होता यार, जिंदगी बहुत बढ़ी है, याद को लो जब तुम क्लास फर्स्ट में थे और वो पेंसिल बॉक्स चोरी हो गया था स्कूल में और तुम्हें शाम तक लग रहा था कि पापा को बताएंगे, तो पापा कितना डाटेंगे, कितना मारेगे, यार मेरा क्या होगा इसकूल से घर जाते तुम कितना टेंशन में, कितनी प्रॉब्लम में थे आज वो चीज तुमाई लाइफ में मैटर करती है, नहीं करती है इसी तरह से आज से चार से पांच साल बाद ये चीज तुमको इतनी मैटर नहीं करेगी सब कुछ अच्छा हो जाएगा, और अगर अच्छा नहीं हुआ, इसका मतलब मूवी अभी बाकी है तो बच्चों, अपना एक्जाम अच्छे से देना, अच्छे मन से देना, और ये जिन्दगी क्या कोई एंड नहीं है इसके बाद भी जिन्दगी बहुत आगे बढ़ेगी, वो भी ता पॉजिटिव थाट, अपना बेस्ट करो, आल दा बेरी बेस्ट